नमस्ते मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हैं नव भारत टाइम्स दोस्तों जब चुनाओ का मौसम आता है तो एक खास तरह के आर्टिकल जरूर आते हैं वो जो टेंपलेट टाइप के होते हैं कि कौन सबसे गरीब उम्मीदवार है कौन सबसे अमीर उम्मीदवार है जो चुनाओ लड़ता है अब तक आपने कई करोणपती अरबपती कैंडिडेट देखे होंगे लेकिन क्या आपने अभी तक ट्रिपल में करने वाला या एक करोणड रुपए की नौकरी करने वाला कैंडिडेट देखा है नहीं देखा होगा क्योंकि ऐसा बहुत कम होता है जब बहुत पढ़े लिखे लोग नौकरी पानी छोड़कर चुनाओ लड़ने आते हैं लेकिन ये हरियाना में होने जा रहा है ये चुनावी रवायत वहां तूट रही है दिल्चस्प बात ये है कि जहां लैंगिक असमानता चर्चा में रहती है उसी हरियाना में एक लड बनाया है नौक्षम की मा आईएस हैं और पिता जज हैं टिकट के मामले में उनका मुकाबला मौजूदा विधायक रईस खान से था जिनको उन्होंने पचार दिया विदेश से पढ़कर आई नौक्षम करीब 10 भाशाएं बोल लेती हैं समझ लेती हैं उन्होंने तीन बार की सबसे पिछडी सीट पर अपनी किस्मत आजमाने का फैसला किया है बीजेपी के टिक्तों का एलान करने से करीब एक महीने पहले नौक्षम ने पार्टी आलकमान से चुनाव लड़ने की इक्षा जताई थी हरियाणा के मुखिमंतरी मनोहरलाल खटर की जन आशिरवाद य उन्वरस्टी से भी पढ़ी हैं डियू के मिरांडा हाउस कॉलेज में पढ़ते समय चात्रसंग नेता भी रही और यह बताता है कि स्टुडेंट लाइफ में ही उन्हें सियासत का चसका लग गया था हाला कि उसके बाद उन्हें पढ़ाई करनी थी और पढ़ने की लगन न लोगों से कहती हैं मैं लंदन में एक कंपनी जॉइन करने वाली थी लेकिन जब इसी साल अगस्त में मैं अपने गाउं आई तो मुझे एहसास हुआ कि जब मैं विदेश में आराम की जिंदगी बिता रही हूँ तब मेरे गाउं के लोग किस तरह मूल भूच सुविधाओ के बिना रहे रहे हैं इसके बाद मैंने अपना समाज में योगदान देने का फैसला किया खराब सडके और सिक्षा की कमी मेरे अजेंडे में सब से उपर है RSS की विचादधारा से इतिफाक रखने वाली नौक्षम को टिकट मिलने की कहानी भी वैसे बड़ी दिल्चस्प है मेवात की सोशल इंजिनिरिंग भी इसके पीछे एक वज़य है अंदर खाने की खबर रखने वाले बताते हैं कि RSS BJP के सदस्यों ने आला कमान से मेवात जिले की जो तीन विधानसभा सीटे हैं उनमें से किसी एक पर हिंदू कैंडिडेट उतारने की वकालत की थी इसके बाद BJP ने नूह विधानसभा सीट पर चौधरी जाकिर हुसैन और फिरोजपुर जिरका से नसीम एहमद को टिकट दिया लेकिन निर्दलिय विधायक बने रईस खान को अपनी सीट गवानी पड़ी अब देखना ये है कि 21 अक्टूबर को पुनहाना की जनता नौक्षम की किस्मत का क्या फैसला सुनाती है आप बने रहें नौभारत टाइम्स के साथ हमारा ये वीडियो अगर आपने फेस्बुक पर देखा है तो प्लीज हमारा पेज लाइक कीजिए यूट्यूब पर देखा है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हम ऐसे ही खबरे लगातार आप तक पहुंचाते रहेंगे शुक्रिया